वाडी पुलिस स्टेशन में अटलांटा टोल प्राइवेट लिमिटेड का कुछ सामान चोरी करने और नागलवाड़ी रोड पर अवैध शराब बेचने के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है।
पुलिस सूत्रों की जानकारी अनुसार Wadi Atlanta private limited toll plaza Godhakheri में एक पर्यवेक्षक के रूप में काम कर रहा था। शहर में इस जगह से सड़क के किनारे छत की अवरोध का लोहे का कोन 11 नग प्रति किलो 2500 पूर्ण की 26,500 मुद्देमाल जब्त किया गया। आरोपी के खिलाफ धारा तीन सौ उनासी के तहत अज्ञात चोरों द्वारा 27,500 रुपए की संपत्ति चोरी करने का मामला दर्ज किया गया है। पुलिस की जांच टीम की मदद से खबरी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मामले में आरोपी सूरज शर्मा लोंडे 25 साल का निवासी वेलदरोडी रोड nagpur नागलवाड़ी हिंगना जिला nagpur हिरासत में ले लिया गया था और जब तक उक्त अपराध में चोरी हुए लोहे के कोन के बारे में पूछताछ की गई तो चोरी की बात कबूल करने के बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया और अपराध में पूरी चोरी की सामग्री जब्त कर ली गई। एचसी सुनील मस्के मामले की जांच कर रहे हैं। जब वाड़ी पुलिस एक निजी वाहन में पुलिस उपायुक्त सर्कल क्रमांक एक की टीम एक टीम के साथ गश्त कर रही थी तो एक से मिली सूचना पर उन्होंने नागलवाड़ी रोड ताज हॉल वाड़ी nagpur के सामने एक खाली जगह पर छापा मारा। आरोपी घनश्याम गोरखनाथ मलवे इसके पास से पुलिस को देसी और विदेशी दारू का कीमत 3148 मुद्देमाल मिला। आरोपी के खिलाफ कलम पैंसठ के अनुसार मामला दर्ज कर आगे की जांच पुलिस वरिष्ठ निरीक्षक प्रदीप सूर्यवंशी के मार्गदर्शन में एचसी सुनील मस्के कर रहे हैं। बीसीएन न्यूज के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।